के लिए नाज़ी आज हम आपको सूजी का हलवा बनाने की रेसिपी देते हैं, जो के इसकी एक ट्रेटिशनल रेसिपी है, दो कि धिसमें सबसे पहले तो समयमिलीना है, जो कि हम हमने रहन काप काम और वन काप से थोड़ाडा सा कम हमने रोषूगर का लिया है, जैसे कि 250 g ग्राम्स हमने सेमोलीना ली है, तो 230 g ग्राम्स हम शूगर लेंगी, अब जितनी सेमोलीना है उतना ही हमने बटर लेना है, अगर 1 cup सेमोलीना है तो 1 cup बटर आपको चाहिए होगा, यह salt free बटर है, साथ हमने किश्मिशली है, half cup यानि के अब हम वॉक में, आप चाहें तो आप स्टोफ पे बना लें, कडाही में बना लें, उसमें हम बटर डालते हैं, बटर जो है वो खूब होना चाहिए, अगर बटर कम है तो यह हलवा जो है ठीक नहीं बनेगा, सूजी जो है वो भूनेगी नहीं, बटर जो है इसको पूरी डाल लेते हैं बटर में, लेकिन देखा गया है कि वो जल जाती है, तो उनका टेस्ट खराब हो जाता है, इस वज़ा से हम इसको अमोमन जो चीज हमने भूननी हो, उसके साथ ही डालते हैं, यह देखिए, यह फूल कर जो है, यह उपर आने लगेगी, सूजी बिल्कुल झा अच्छी हो जाएगी, बहुत अच्छी रोस्ट होने लगेगी, और फॉरन ही आप देखेंगे कि इसकी खुश्बू आने लगी है, और इसका कलर जो है, वो चेंज होने लगा है, इसमें शरबती सा रंग आपको ब्राउनीश सीस की टिंच जो है, वो दिखाई देने लगे यह हाफ-हाफ कप ही लिया है, बाकी चीनी, सैमोलीना और बटर जो है, वो बराबर है, अब देख लें, इसमें एक कप पानी और जाएगा, और जिससे के यह सूजी गलेगी, शुगर भी इसमें डिजॉल्व होगी, तो इसमें यह होगा, जितना पानी इसका बनेगा, उसम बटर में ही रोस्ट किया है, और इसको हमने भूनना भी है, और गलाना भी है, तो ज्यादा देर नहीं लगती, बहुत तेजी से यह हलवा यह तयार होता है, तो यह देखिए, अब हमने इसको भून लिया है, हमने इसको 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 पकाना है, कि इसका बटर जो है, वो अल इसका भी एक टी स्पून डाल देते हैं, तो उससे भी इसमें बड़ा अच्छा बनता है, आप चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं, बाज लोग इसको बिल्कुल सादा ही बनाना पसंद करते हैं, उसमें कुछ भी नहीं होता, सिर्फ अलाइची घी और सेमोलीना से ही बनाते हैं, वो भी बहुत अच्छा बनता है, तो जैसे आपको पसंद हो, यह देखिए, हमारा हलवा बिल्कुल तैयार है, साइड्स पे आपको दिख रहा होगा वॉक के, के बबल्स बटर के वो अलग से दिखाई देने लगे हैं, बहुत नर्म, बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छेदार हलवा तैयार होता है, तो ट्राइ कीजिए, खुदा करे कि यह रेसिपी आपको पसंद आए, इसके साथ ही हमें इचासत दीजिए, अल्लाहाफिज